हेलो दोस्तों गिदमोगान अप्डेट्स के न्यू एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं आज अप्डेट्स बहुत जाद हैं तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो गर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शुरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आपने वी तक नहीं किया तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो हमारा पहला अप्डेट है नोकिया की तरफ से दोस्तो इतने टाइम से हम वेट कर रहे थे नोकिया की तरफ से हमें कोशना को उस धमाके दर देखने को मिलेगा लेकिन मिला शिर्फ नोकिया 2.2 अब यह फोन एक बज़र सेग्मेंट का फोन है इस फोन में आपको मिलता है मिरेड है किलियो A22 रियर में सिंगल कैमरा 13 मेया पिक्सल का और फ्रंट कैमरा 5 मेया पिक्सल का 5.7 इंच का डिस्पले है HD प्लस वाला और यहां भी डिस्पले मिलता है आपको वाटर डॉप प्लस के साथ आप सब जानते हैं Nokia 5.1 प्लस वह आपको हर ओफर में मिल जाता है 7-8 जार की रेंज में ऐसे में हम वो फोन क्यों नहीं लेंगे यह फोन हम क्यों लेंगे बताना मुझे कुमेंट में क्या आप लोगे Nokia 2.2 या आप जाओगे Nokia 5.1 प्लस के साथ जिसमें आपको नहीं Nokia X71 और नहीं Nokia 9 और किसी फोन की कोई बात नहीं की गई गई इतने टाइम से Nokia इंडिया में काम कर रहा है पर वो अब तक समझ नहीं पाया कि हमें इंडिया में क्या चाहिए अगर Nokia इंडिया में Nokia X71 Nokia 6.2 के नाम से लोंच कर देता तब बात ही कुछ और बन जाती 16-17 ज या फिर Amazon से भी आप ले सकते हो तो अगर आप ये फोन लेने का सोच रहे थे तो इसको लेने का आप सोचना भी मज़ इसको आप इग्नोर किजिएगा ये फोन वैल्यू फर वनी नहीं है अब बात करते हैं हुआवे के बारे में हुआवे के साथ आप दोस्तों जानते हो कि अब तक दिक्कत में है हुआवे शोमी दोस्तों आपको और सर्पाइज देने वाला है जैसे कि आपको बता है Amazon से जब आप कुछ ओडर करते हो तो आपको option मिलता है next day delivery का अब ये option आपको mi.com पे देखने को मिल रहे है 150 cities में ये service स्थार्ट कर दी गई है इसके लिए आपक जाड़ वेट नहीं करना पड़ेगा लेकिन आपको 14 रुपीज पे करने पड़ेंगे अगर आप दोस्तों टार्टस का यूज कर रहे हैं और आपके बास दो सेट्टो बोक्स हैं तो अब आपको टेंशन होने वाली है फिलाल का सिस्टम है एक सेट्टो बोक्स रहते है प् 15 जून से ऐसा नहीं होने वाला आपको 15 जून के बाद सेट्टो बोक्स का अलग से बिल पे करना पड़ेगा ऐसी रिपोर्ट सामने निकल के आई है तो यह मैं कहूंगा बहुत ही गलत बात होने वाली है अगर आप मल्टी सेट्टो बोक्स यूज कर रहे हैं तो आपको प्राद होगा यह रियल्मी की तरफ से पहला स्मार्टफोन था जिसने पूरी मार्किट को हिला के रख दिया था 10,000 से नीचे की प्राइज रेंज में अब आपको रियल्मी 1 और रियल्मी यूवन इन दोनों में कलरोई 6 बीटा अपडेट और साथ में अन्रोई पाई का अ जैसे का नाम है अब इसका लॉन्ज थोड़ा डिले हो सकता है जब तक है पूरा केश सोल्व नहीं होता एक्शुली किसे ने केश डाल दिया कि जो यह ट्रेडमार्क है जैन नाम का यह हमारा ट्रेडमार्क है आप उसको यूज नहीं कर सकते तो अब जो नेक्स प्रेरिंग कोड की वो है 10 जुलाई को देखते हैं क्या निगल के आता है दोस्तों अब हम रियल्मी की बात करते हैं तो रियल्मी ने भी एक गुड न्यूज दे दिया आपको मादव जी यह ट्विट किया है इस ट्विट के एक कोडिंग आपको इंडिया में बहुत ही जल्दी 5G देखन को मिल जाएगा तो काफी अच्छी बात है यह 5G आने से पहले 5G स्मार्टफोन हमारे पास होगा इंडिया में इसके लिए थाम्स अप क्या आप एक्साइटी दो रियल्मी के 5G फोन के लिए कमेंट से बताना मुझे दोस्तों आपको मैंने बताया था कि LG का एक फोन आने व लेकिन यह कंफर्म हो चुका है जल्दी आपको यह फोन इंडिया में देखने को मिल जाएगा क्योंकि यह Amazon इंडिया पे लिष्ट हो चुका है जैसी कुछ और पता लगगा इसके बारे में मैं आपको इंफर्म करूंगा दोस्तों Spotify आप के बारे में आपको बता होगा जब Apple के कुछ नहीं पहले फोन आये थे उनमें आपको option मिलता था 3D Touch का जो की काफी popular था 3D Touch का option अब जो नया iOS आया Apple का iOS 13 इसमें से 3D Touch का option हटा दिया गया है अब यह नहीं बता कि आने मेरे टाइम में यह वापिस लाया जाएगा नहीं लाया जाएगा फिलार आपको नॉ इंडिया में भी आपको यह पून जुलाई के आखकर देखने को मिल जाएगा फिलाल जो न्यूज आ रही है वो यह है कि इसमें आपको फेशन लोग देखने को नहीं मिलता था लेकिन अब आपको एक अपडेट मिल चुग है Redmi K20 Pro में जिसके बाद फेशन लोग का option अनेब लेकिन फिलाल आपको यह फीचर मिला यूएस ब्राजिल और यूके जैसी कंट्री में इंडिया में आपको यह फीचर जल्दी देखने को मिल जाएगा गूगल मैप में स्पीडो मेटर का इसके लिए थम्स अप है गूगल को अब हम बात करते हैं वीवो के बारे में जैज अगर आप दोस्तों वोड़ाफोन यूज कर रहे हैं तो आपके लिए गूड न्यूज है वोड़ाफोन ने एक और प्रिपेड प्लैन लॉंज कर दिया है 5.99 का इस प्लैन में आपको 6 मिने के वैलिटी मिल जाएगी और आपको मिलेगा 6 GB 4G डेटा यूज करने को प्लैन है तो आज के इन अपडेट्स में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको इपडेट्स पसंद आए होंगे अगर आपको इन वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शे करना बत बोलिएगा बिलते हैं फिर किसी और वीडियो में थैंक्स प्रोचिंग देस व झाल